आज का टॉपिक मेरे बहुत क्लोज है। मुझे तो ये बहुत ही ज़्यादा बहुत बार मुझे ये परेशान किया है और मैं इस पर इसलिए बात करना चाहता हूँ और इसलिए बात करता हूँ क्योंकि बहुत लोग, बहुत सारे फार्मेसी स्टूडेंट या फिर pharmacist इस सेम एक्सपीरियंस करते होंगे कि pharmacist का रोल तो बहुत अच्छा है, pharmacist का कंट्रीब्यूशन तो बहुत अच्छा है, इंडिया को फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड बोला जाता है, बट pharmacist को कहीं पर ऐसा रिकग्निशन नहीं मिलता है, ऐसा रिवार्ड नहीं मिलता है या फिर ऐसा कोई सोशल स्टेटस नहीं मिलता है कि हाँ they are very good professionals और इनका भी एक अपना प्लेस है, लाइक डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, सीएज, है ना। क्यों ऐसा क्यों है कि इतना इंपॉर्टेंट रोल होने के बावजूद फिर भी हमें वो स्टेटस नहीं मिलता जो हम कहीं ना कहीं हर कोई थोड़ा सा तो चाहता है। कुछ लोग होते हैं जो बहुत, जिसको फ़र्क नहीं पड़ता है कि कौन क्या सोचता है कौन क्या नहीं सोचता है, उन्हें बस अपने लाइफ को बस सर्वाइवल हो जाए उतना बहुत है। बट बहुत लोगों की ये भी एम्बिशंस होते हैं, थोड़ा किसी के अंदर इच्छा होती है कि मुझे लोग, हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, फिर इतना हमने पढ़ाई किया हुआ है, उस सब कुछ हमने किया है जो दूसरे प्रोफेशन वाले भी करते हैं, बट हमें वो रिकग्निशन क्यों नहीं मिलता है। तो इस टॉपिक पे मैं बहुत बार बोला हूँ, बहुत अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे, बहुत अलग अलग प्लेस पे मैं इस टॉपिक पे बार बार बोला हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि इंडिया के जो फार्मेसी के स्टूडेंट हैं या जो pharmacist हैं ना, उनका एक स्टेटस तो बने। जो जैसे बाकी कंट्रीज़ में है वहाँ पे pharmacist को एक जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं या फिर ठीक ठाक कंट्रीज़ हैं वहाँ पर pharmacist का एक अच्छा स्टेटस है। और मैं चाहता हूँ इंडिया में वो हो, क्योंकि कोई भी पर्सन एक मार्केट में जाता है मेडिसिन लेने के लिए और वहाँ पर उस शॉप से उसको मेडिसिन मिलना, उस शॉप पे जहाँ से मेडिसिन आ रहा है, जिस कंपनी के थ्रू आ रहा है, या उस कंपनी से जो कम्युनिकेट करके मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव्स जो उस मेडिसिन को पहुँचा रहे हैं मार्केट में, या फिर उस कंपनी में अगर हम पहुँचे तो जहाँ पर उसकी मैन्युफैक्चरिंग्स हो रही हैं, फिर थोड़ा और पीछे पहुँचे तो जहाँ पर उन मेडिसिन के रिसर्च एंड डेवलपमेंट होता है, और उसके साथ साथ अगर हम देखें तो उनके मार्केटिंग एंड सेल्स का पूरा सप्लाई चेन कैसे मेंटेन होता है। इसमें हर एक प्लेस पे कहीं ना कहीं pharmacist अपना काम कर रहा है। आप इमेजिन नहीं कर सकते हैं कि pharmacist के जॉब के कितने लेयर्स हैं। शायद ये एक पॉजिटिव चीज़ भी है pharmacist के लिए और यही एक नेगेटिव चीज़ भी है pharmacist के लिए। पॉजिटिव इन द सेंस कि हाँ, हमारे हमारे फार्मा इंडस्ट्री में रेंज इतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ की कि अगर कोई नॉर्मल भी है, मतलब बहुत ब्राइट बहुत ब्राइट माइंड का बंदा नहीं है, बट फिर भी वो अपना करियर वहाँ पर चला सकता है एज अ pharmacist नॉर्मल, क्योंकि वहाँ पे जॉब डिस्क्रिप्शन थोड़ा सा नॉर्मल होगा। या फिर बहुत ही ब्राइटेस्ट माइंड है तो वो भी रिसर्च में या इन सारी जगहों पर अपने तरीके से वहाँ पर भी अपना कंट्रीब्यूशन दे सकता है। तो चाहे ये रोल हो जहाँ पर आप नॉर्मल रिटेल पे या फार्मेसी फार्मेसी पे बैठ के आप मेडिसिन देते हैं, या फिर आप उस प्लेस पे हैं जहाँ पर आप ड्रग डिस्कवरी करते हैं, ये दोनों प्लेस पे pharmacist ही बैठे हुए हैं, बट इनकी जॉब में इतनी ज़्यादा वेरिएशन, इतना ज़्यादा रेंज है। ये ही वजह एक है कि जहाँ पर लोग सबसे ज़्यादा सोसाइटी में तो मिलते हैं उन्हीं लोगों से हैं जो हॉस्पिटल्स में pharmacist हैं या फिर जो रिटेल स्टोर्स पे होते हैं। तो उनके दिमाग में परसेप्शन ये है कि फार्मेसी किया हुआ बंदा एक मेडिकल स्टोर ही खोल सकता है या फिर एक pharmacist के तौर पे हॉस्पिटल में ही जा सकता है, क्योंकि बाकी जो रोल्स हैं, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग में हो गया, चाहे वो रिसर्च में हो गया, वो सारे रोल्स बिहाइंड द सीन है। वो वहाँ तक एक्सेस बहुत कम लोगों का है, जहाँ वहाँ तक लोगों को पता नहीं रहता उसके बारे में। और ये सबसे मेन रीजन है कि एक m pharm किया हुआ बंदा, एक पीएचडी किया हुआ बंदा जो ड्रग डिस्कवरी में बहुत अच्छा काम कर रहा है, जो ऑन्कोलॉजी के लिए बहुत अच्छा काम कर रहा है, बहुत अलग अलग फील्ड्स हैं, सारी जगह बहुत अच्छा काम कर रहा है वो, उसको बहुत अच्छा नॉलेज है, बहुत सारे सब्जेक्ट्स पे बहुत अच्छी एक्सपर्टीज है, मगर उसके बावजूद भी वो है एक pharmacist है। तो नॉर्मल सोसाइटी में जो pharmacist को वो देखते हैं मार्केट में, वो ही pharmacist टाइटल के साथ लोग रिसर्च में भी काम करते हैं। भले ही आप वहाँ पे साइंटिस्ट हों, बट आपका जो एक रजिस्टर्ड pharmacist का टाइटल है वो तो pharmacist का ही है। तो इस वजह से लोग बहुत ही कंफ्यूज रहते हैं इन चीज़ों में और उनको ये पता ही नहीं है कि इनका रेंज कितना जाता है, ये भी काम करते हैं और ये भी काम करते हैं और ये भी काम करते हैं। ठीक, बाकी प्रोफेशंस में क्या होता है, जैसे सीए, अब सीए में ठीक है, वहाँ पर क्वालिफाई करना ही बहुत टफ काम होता है कि आप अलग अलग स्टेप्स लेवल है उनको क्वालिफाई जो कर लिया तो ये माना जाता है कि बहुत ही ब्राइट माइंड का होगा, बहुत शार्प माइंड का है, तो इसलिए इसलिए क्वालिफाई किया इसने। तो वहाँ पर क्या होता है कि उसने एक लेवल अप कर लिया अपने आप को और वहाँ पर सोसाइटी ने ये सेट किया हुआ कि हाँ ये बहुत अच्छा होगा इसलिए उसने किया है। या किसी ने आईआईटी के थ्रू बीटेक किया है तो ये माना गया कि नहीं ये बहुत अच्छा रहा हो, किसी इंस्टीट्यूशन के थ्रू किया है, अच्छे इंस्टीट्यूशन के थ्रू। पर pharmacist में क्या है कि कोई ऐसा स्क्रीनिंग प्रोसेस नहीं है जहाँ पर बहुत टफ तरीके से एंट्रेंस एग्जाम होता हो और आप उसके बाद ही इंटर कर सकते हैं। बिकॉज उसका रीजन ये भी है क्योंकि कुछ जॉब रोल्स इतने सिंपल हैं, उसके लिए बहुत टफ एंट्रेंस एग्जाम रखने का कोई मतलब नहीं है। और इसी वजह से क्या होता है कि एक बार फार्मेसी फील्ड में लोग इंटर करते हैं तो शुरुआत में तो उनके लिए स्ट्रगल नहीं है कि आ, बहुत टफ एंट्रेंस एग्जाम हुआ, उसके बाद एडमिशन मिला, उसके बाद तो फिर लाइफ सेट है आगे। नहीं, उनको क्या होता है कि जॉब रोल्स के हिसाब से अपने आप को लाइफ टाइम कहीं ना कहीं अपने ऊपर काम करना पड़ता है। आपने b pharm किया, b pharm करने के बाद हम इंडस्ट्री में गए तो वहाँ पर इंडस्ट्री मैन्युफैक्चरिंग में, क्वालिटी एश्योरेंस में, क्वालिटी कंट्रोल में या किसी और भी डिपार्टमेंट में अपने आप को सेट करना है तो फिर आपको बहुत मेहनत करना पड़ता है अपने आप को उस स्टैंडर्ड पर सेट करने के लिए। आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट में जाना है तो फिर आपको और मेहनत करना पड़ता है उस लेवल पर अपने आप को सेट करने के लिए। तो क्या होता है कि आप, आप प्रोफेशन में जाने के बाद अपने ऊपर कितनी मेहनत करते हैं, और बाकी लोगों को में क्या है कि वो स्टार्टिंग पता चलता है कि हाँ इन्होंने ये नीट क्रैक कर लिया, जो पहले पीएमटी होता था, तो हाँ ये एमबीबीएस के लिए क्वालिफाई हो गया तो अब ये कर रहे हैं, इन्होंने आईआईटी क्रैक कर लिया तो ये हो गया, आईआईएम क्रैक कर लिया तो ये हो गया, तब कैट क्रैक कर लिया तो। तो इस तरीके से वो चीज़ें सामने हैं, इसलिए वो ज़्यादा ही कहीं ना कहीं ज़्यादा इम्पैक्ट करती हैं।
और आपका जो फार्मेसी कम्युनिटी है, जो pharmacist हैं, उनके लिए स्टार्टिंग तो बहुत सिंपल है, आप एंट्री ले सकते हैं कॉलेजेस में। कुछ में m pharm में है जहाँ पर आप जी पैट क्वालिफाई करेंगे तो वहाँ पर जाएंगे, तो वहाँ पर एक, बट क्या होता है कि उस लेवल पे लोग उतना इंटरेस्ट नहीं लेते, बहुत कम लोग इन सब की चीज़ों के बारे में थोड़ा पता होता है, और मैक्सिमम लोगों को तो पता नहीं होता है। तो ये मेन रीज़न है जिस वजह से pharmacist को वो तरह की पॉपुलैरिटी सोसाइटी में नहीं है जो बाकी प्रोफेशंस को मिलता है। पर मुझे लगता है कि पॉपुलैरिटी नहीं है तो ना सही, हम जो काम करते हैं हमें पता है कि हम जिस काम को करते हैं वो काम बेहतरीन है। आप जिस भी लेवल पे हो, जिस भी प्लेस पे हो, अपने काम से आपको प्यार होना चाहिए, आपके प्रोफेशन से आपको प्यार होना चाहिए, और ग्रोथ सबसे पहले प्रायोरिटी होना चाहिए कि मुझे लाइफ में ग्रो करना है। आप लाइफ में ग्रो करना, अच्छे पैसे अर्न करना, अपने लाइफ स्टाइल को अच्छा करना, अपने आसपास की चीज़ों को बेहतरीन करना, ये मेन गोल होना चाहिए। बाकी कौन क्या सोचता है आपके बारे में, कौन क्या नहीं सोचता है, उसका कोई मैटर नहीं है। I hope कि ये वीडियो आपको कोई एक लेसन देने के लिए, कोई इन्फॉर्मेशन देने के लिए नहीं था। ये वीडियो बस इसलिए था कि हम वन टू वन उस चीज़ को शेयर कर सकें जो मैं भी फील करता था कभी या करता हूँ, और वो आप भी फील करते होंगे। और इसलिए मैंने pharma revolution स्टार्ट किया था क्योंकि हम कुछ चेंज ला सकें अब कम से कम अपनी कंट्री में, जहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं pharmacist के लिए। Thank you very much.